सुधा मित्तल। आज का अपना टॉपिक है मानव संसाधन नियोजन की आवश्यकता, नीड फॉर HR Planning. किसी भी उपक्रम के अंतर्गत मानवीय संसाधनों की अत्यधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बिना मानव संसाधन के कोई भी संगठन अपनी क्रियाओं को संपन्न नहीं कर सकता है। तो इसलिए कर्मचारियों से संबंधित नियोजन करना किसी भी उपक्रम के लिए अत्यंत आवश्यक हो जाता है। मानव संसाधन नियोजन का लक्ष्य मानव संसाधन के अपव्यय को रोककर उसका प्रभावशाली उपयोग करना होता है। नियोजन की आवश्यकता कर्मचारियों की भर्ती, चयन, प्रशिक्षण एवं विकास की नीतियों के निर्धारण के लिए होते हैं। जैसे हम देखते हैं कि देश में मानवीय श्रम का बाहुल्य तो मानव संसाधन नियोजन को और भी आवश्यक बना देता है, क्योंकि इतने मानवीय श्रम यानी इतने मानवीय श्रमिक हैं जिनको काम की या रोज़गार की आवश्यकता है। तो ऐसी स्थिति में सही काम को करने के लिए सही व्यक्ति की अत्यंत आवश्यकता होती है। तो सही कर्मचारी को ढूँढने के लिए, उसे उसकी उपलब्धि के लिए नियोजन की और भी अधिक आवश्यकता हो जाती है। इसका कारण यह है कि उपलब्ध जन संसाधन में से उपक्रम अपनी आवश्यकता अनुसार कर्मचारियों का चयन कर सके, इसके लिए सावधानी रखना आवश्यक हो जाता है। यह आवश्यक है कि जिस प्रकार के तथा उपयोगिता के कर्मचारियों की जब आवश्यकता हो, उपक्रम को उपलब्ध हो सके। रिक्त स्थानों की पूर्ति सही व्यक्तियों द्वारा हो सके, कर्मचारी लागत न्यूनतम रहे तथा उपक्रम का अच्छा विकास हो। इस आवश्यकता की पूर्ति का एक महत्वपूर्ण तत्व मानव संसाधन नियोजन है। एक विकासशील उपक्रम में निरंतर उसकी बढ़ती हुई आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कर्मचारियों की आवश्यकता होती है। पुराने कर्मचारी की मृत्यु, सेवानिवृत्ति, त्याग पत्र आदि कारणों से उपक्रम से अपना संबंध तोड़ते रहते हैं। यही नहीं, विभिन्न योग्यताओं के पदों को भरने के लिए भी वर्तमान कर्मचारियों में से चयन अथवा बाहरी स्रोतों से उनकी पूर्ति का अनुमान भी आवश्यक हो जाता है। तो ये सभी तथ्य उपक्रम के लिए मानव संसाधन के नियोजन के महत्व को प्रकट करते हैं। जैसे मार्क मैकफार्लेंड ने कहा है, आज भी विशेष प्रकार के कौशल जैसे इंजीनियरिंग, गणित, भौतिक विज्ञान, कंप्यूटर विशेषज्ञों का अभाव उपस्थित है। साथ ही उच्च पदों पर प्रशासकीय एवं नेतृत्व योग्यता का अभाव भी हमेशा से ही रहा है। ऐसी कमियों को पूरा करने के लिए बड़ी मात्रा में राष्ट्रीय एवं उपक्रम आधार पर मानव संसाधन नियोजन की आवश्यकता होती है।
तो मानव संसाधन नियोजन की आवश्यकता को हम निम्न बिंदुओं से स्पष्ट कर सकते हैं। पहला, मानव शक्ति आवश्यकताओं का सही पूर्वानुमान करना, correct estimation of man power requirement. सभी संगठनों में निर्धारित लक्ष्यों की पूर्ति हेतु अन्य संसाधनों के साथ साथ मानव शक्ति की भी आवश्यकता होती है और सही कार्य पर सही समय में सही व्यक्तियों की, व्यक्ति की आपूर्ति हेतु मानव संसाधन नियोजन की आवश्यकता हमेशा रहती है। कर्मचारी लागत में कमी करना, टू रिड्यूस पर्सनल कॉस्ट। किसी भी उपक्रम या संस्था के संबंध में कर्मचारी लागत समस्त लागत का सबसे बड़ा भाग होता है और इसलिए प्रबंधकों का प्रयत्न इस लागत को कम करना होता है। कर्मचारी लागत को कम करने के लिए इस पर कंट्रोल करना यानी नियंत्रण आवश्यक है। मानव संसाधन नियोजन कर्मचारी आधिक्य तथा कमी को दूर करके उपक्रम के लिए आदर्श कर्मचारी संसाधन की व्यवस्था करता है। मानव संसाधनों के प्रकार का निर्धारण उनकी भर्ती के स्रोतों की खोज में सहायक। भविष्य में किसी, किस प्रकार के कर्मचारियों की आवश्यकता होगी इसका निर्धारण हो जाने के पश्चात ही भर्ती के सही स्रोतों का चयन किया जा सकता है। मानव संसाधन नियोजन में कर्मचारियों में किस गुण स्तर की आवश्यकता होगी यह भी निश्चित किया जाता है, ताकि भर्ती के लिए उपलब्ध विभिन्न स्रोतों में किसका उपयोग किया जाए यह निर्धारित करना प्रबंधकों के लिए सरल हो जाता है। नेक्स्ट, मानव संसाधन के चयन, नियुक्ति तथा प्रतिस्थापन में सहायक। Helpful in selection, placement and replacement of personnel. मानव संसाधन प्रबंध का उद्देश्य सही कार्य पर सही व्यक्ति का चयन एवं नियुक्ति करना होता है। उपक्रम के लिए मानव शक्ति की आवश्यकता का नियोजन करके सुविधापूर्वक उपयुक्त व्यक्तियों का चयन तथा नियुक्ति की जा सकती है। तो रिक्त स्थानों पर कर्मचारियों की नियुक्ति में भी नियोजन से सहायता प्राप्त होती है, क्योंकि जो खाली स्थान है, रिक्त पद हैं के पूर्वानुमान हो जाने पर उनकी पूर्ति की व्यवस्था करना संभव हो जाता है। नेक्स्ट, कर्मचारी विकास की प्रभावशीलता, इफेक्टिवनेस ऑफ एम्प्लॉय डेवलपमेंट। कर्मचारी विकास कार्यक्रमों को प्रभावी तभी बनाया जा सकता है जबकि विकास कार्यक्रमों को मानव शक्ति नियोजन से संबंध किया जाए। कर्मचारी पदों एवं अपेक्षित योग्यताओं का पहले से ही ज्ञान ही प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आधार होता है। पदोन्नति के अवसरों का अनुमान भी इसी द्वारा प्राप्त किया जा सकता है।
मानव संसाधन के अपव्यय पर नियंत्रण control on wastage of human resource. यदि किसी उपक्रम में सावधानी पूर्वक मानव शक्ति का नियोजन नहीं किया जाता है तो मानव संसाधन के अपव्यय को नहीं रोका जा सकता है, क्योंकि मानव शक्ति नियोजन के अभाव में कर्मचारी आवश्यकताओं की पूर्ति बिना किसी मापदंडों के की जाएगी और इस प्रकार संभव है कि उपक्रम में आवश्यकता अनुसार भर्ती एवं चयन न हो पाए और अनुपयुक्त व्यक्ति में सदैव ही उत्साह का अभाव पाया जाता है। तो इसलिए उपयुक्त कार्य के लिए उपयुक्त कर्मचारी का होना आवश्यक होता है, तभी वो अपने इंटरेस्ट से, अपनी रुचि से कार्य कर सकता है। फिर है कर्मचारी आवर्तन में कमी रिडक्शन इन एम्प्लॉइज टर्नओवर। उपक्रम में उपयुक्त कर्मचारियों का चयन एवं नियुक्ति कर्मचारी आवर्तन में क्या करती हैं, कमी लाने में सहायक होते हैं। वैसे किसी भी बड़े उपक्रम में कर्मचारी आवर्तन की प्रवृत्ति को हमेशा रोका नहीं जा सकता है, लेकिन जहाँ इस प्रवृत्ति के कुछ संस्थागत कारण हो सकते हैं, वहाँ अनेक व्यक्तिगत कारणों से कर्मचारी आवर्तन उत्पन्न हो जाता है और कर्मचारी आवर्तन की दर अधिक होने से उपक्रम को कई प्रकार की हानियों का सामना करना पड़ता है। इसके परिणाम स्वरूप उत्पादन की मात्रा कम हो जाती है, प्रशिक्षण के व्ययों में वृद्धि होती है और कर्मचारियों का मनोबल गिर जाता है। तो इसलिए कर्मचारी आवर्तन की दर को कम करने का प्रयत्न आवश्यक है और मानव शक्ति नियोजन के द्वारा ही इस दर में कमी लाना संभव है। फिर है उत्पादन में उत्पन्न विघटन पर रोक, check on disruption in production. उत्पादन विघटन पर रोक के लिए मानव शक्ति नियोजन प्रभावकारी साधन है। आवश्यकता पड़ने पर मानव शक्ति का अभाव ही उत्पादन में बाधा उत्पन्न करता है। तो मानव संसाधन नियोजन मानव शक्ति की मांग और पूर्ति में संतुलन की स्थापना पर स्थापना कर उत्पादन में बाधा उत्पन्न नहीं होने देता है। फिर है मानव संसाधनों की आवश्यकताओं में समन्वय, coordination in man power requirements. उपक्रम के विभिन्न विभागों द्वारा कर्मचारियों की आवश्यकताओं में तालमेल बिठाना या उनके अंदर तालमेल स्थापित करना आवश्यक होता है, कोऑर्डिनेशन बनाना। तो मानव संसाधन की मांग विभिन्न विभागों में उत्पन्न होती रहती है और उच्च प्रबंधक के पास निरंतर ऐसी डिमांड आती रहती है। तो उन प्रबंधकों के द्वारा इन मांगों को वर्तमान में उपलब्ध आवर्तन एवं भावी विकास के संदर्भ में देखना होता है और मानव संसाधन नियोजन द्वारा ही ऐसा अनुमान लगाकर विभिन्न विभागों द्वारा की गई मांग को पूरा किया जा सकता है। फिर है औद्योगिक अशांति में कमी, रिडक्शन इन इंडस्ट्रियल अनरेस्ट। मानव संसाधन नियोजन औद्योगिक अशांति में कमी लाने में भी सहायक होता है। उपयुक्त मानव संसाधन नियोजन से विभिन्न श्रम समस्याएँ, श्रम आवर्तन, श्रम निष्कासन, पदावनति, छंटनी आदि उत्पन्न नहीं होती हैं और औद्योगिक शांति बनी रहती है। फिर है लास्ट कानूनों में परिवर्तन, चेंजेज इन लॉज। बढ़ते हुए सरकारी नियंत्रण तथा कार्य दशाओं, कार्य के घंटों, विभिन्न सुविधाओं एवं कार्य वातावरण के संबंध में विभिन्न कानूनों में समय समय पर हो रहे परिवर्तनों ने मानव संसाधन नियोजन की आवश्यकता को बढ़ा दिया है। तो इस प्रकार हम ये निम्न बिंदुओं को देखते हुए कह सकते हैं कि वर्तमान समय में किसी भी उपक्रम को यदि सफलतापूर्वक अपने उद्देश्यों को प्राप्त करना है तो उन्हें मानव संसाधन के नियोजन की आवश्यकता होती है और इस नियोजन के द्वारा सही कर्मचारियों की भर्ती, चयन करके और संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सकता है।